आज हम देखेंगे सीधे समानुपात से संबंधित उदाहरण। यदि एक रेलगाड़ी एक समान चाल यानी यूनिफॉर्म स्पीड से तीन घंटे में 180 किलोमीटर की दूरी तय करती है तो ज्ञात कीजिए वह सात घंटे में कितनी दूरी तय करेगी। दी गई स्थितियों के लिए हम इस प्रकार सारणी बना सकते हैं। जब समय तीन घंटे है, तब दूरी 180 किलोमीटर है। जब समय सात घंटे है, तब रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी को y2 मान लेते हैं। यहाँ एक समान चाल का अर्थ है निश्चित समय में निश्चित दूरी तय की जाती है। क्या आप बता सकते हैं कि यहाँ समय और दूरी में सीधा समानुपात यानी Direct Proportion है या नहीं? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। जब चाल निश्चित हो तो अधिक समय में अधिक दूरी तथा कम समय में कम दूरी तय की जाएगी। दी स्थिति में दोनों राशियां इस प्रकार बढ़ती या घटती है कि उनके संगत मानों का अनुपात एक अचर यानी कांस्टेंट रहता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि समय और दूरी सीधे समानुपात में है। पिछले वीडियो में हमने सीखा कि यदि x y के समानुपाती हो तो x के मानों और संगत y के मानों के लिए x1 बटे y1 बराबर x2 बटे y2 बराबर x3 बटे y3। इसलिए दी स्थिति के लिए हम लिख सकते हैं तीन बटे एक सौ अस्सी बराबर सात बटे वाई टू, यानी कि y2 बराबर सात गुणा एक सौ अस्सी बटे तीन किलोमीटर बराबर सात गुणा साठ किलोमीटर बराबर चार सौ बीस किलोमीटर, यानी कि रेलगाड़ी सात घंटे में 420 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। क्या हम इसे ऐकिक विधि यानी यूनिटरी मेथड से भी हल कर सकते हैं? सोचिए सोचिए।
बिल्कुल सही। हम इसे एक एक विधि से भी हल कर सकते हैं। यहाँ रेलगाड़ी तीन घंटों में 180 किलोमीटर दूरी तय करती है। इस तरह से यह एक घंटे में 180 बटे तीन किलोमीटर यानी 60 किलोमीटर की दूरी तय करती होगी। इसलिए सात गुणा साठ किलोमीटर बराबर 420 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। चलिए अब अगला उदाहरण देखते हैं। मीना चार मिनट में बानवे शब्द लिखती है। यदि उसे 480 शब्दों का एक निबंध लिखना है तो आवश्यक समय ज्ञात कीजिए। दी गई स्थितियों के लिए हम इस प्रकार सारणी बना सकते हैं, जहां x2 480 शब्दों को लिखने के लिए आवश्यक समय है। हम जानते हैं कि शब्दों की संख्या में जिस अनुपात से वृद्धि होगी, उसी अनुपात में आवश्यक समय में भी वृद्धि होगी। इसलिए यहाँ समय और शब्दों की संख्या में सीधा समानुपात है। सीधे समानुपात की स्थिति में यदि x y के समानुपाती हो तो x के मानों और संगत y के मानों के लिए x1 बटे y1 बराबर x2 बटे y2 बराबर x3 बटे y3। इसलिए हम कह सकते हैं कि चार बटे बानवे बराबर x2 बटे चार सौ अस्सी, यानी कि x2 बराबर चार बटे बानवे गुणा चार सौ अस्सी मिनट्स बराबर बीस दशमलव आठ छः मिनट। इसलिए मीना को 480 शब्दों का एक निबंध लिखने के लिए 20.86 मिनट का समय आवश्यक है। चलिए अगला उदाहरण देखें। यदि दो मजदूर मिलकर कुछ दिनों में 50 मीटर लंबी दीवार बनाते हैं तो ऐसे कितने मजदूर मिलकर उतने ही दिनों में 75 मीटर लंबाई की दीवार बना सकते हैं? यहाँ जब मजदूरों की संख्या दो है, तब दीवार की लंबाई 50 मीटर है। हमें मजदूरों की संख्या ज्ञात करनी है, जिससे कि उतने ही दिनों में 75 मीटर लंबाई की दीवार बनाई जाए। मान लेते हैं कि x मजदूर 75 मीटर लंबाई की दीवार बनाएंगे। यहाँ मजदूरों की संख्या जिस अनुपात में बढ़ेगी, उसी अनुपात में काम भी बढ़ेगा। इस तरह से यहाँ मजदूरों की संख्या और दीवार की लंबाई सीधे समानुपात में है।
इसलिए दी स्थिति के लिए हम लिख सकते हैं दो बटे पचास बराबर x बटे पचहत्तर, यानी x बराबर दो बटे पचास गुणा पचहत्तर बराबर तीन मजदूर। इसलिए पचहत्तर मीटर लंबी दीवार बनाने के लिए तीन मजदूर लगेंगे। तो आज हमने देखे सीधे समानुपात से संबंधित उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे संबंधित कुछ और उदाहरण देखेंगे।